मंदी ने कम्पनियों को भारी सीखती है कम्पनियों का कहना है कि मंदी में भी काम करने वालों की कमी देखी जा रही है उद्योग जगत के मताबिक घरेलू बाजार में हुनर्मन प्रोफेशनल्स की बेहत कमी है कमपनियों का कहना है कि आने वाले समय में ज्यादा से ज्यादा तादाद में प्रोफेशनल्स को ट्रेनिंग दी जानी चाहिए थाकि वो अपने पद और जरूरत के मताबिक परफॉर्मन्स दे सके मौका तो था नैशनल HRD नेटवर्क के हुमन कैपिल कॉंकलेव का लेकिन पूरे कॉंकलेव में हुमन कैपिल की कमी का मुद्दा ही केंजर में रहा सेमिनार में शुरकत करने वाले देश की नामी गिरामी कंपनियों के HRD ने माना कि भारत में कंपनियों को और बहतर नतीजे दिखाने के लिए बड़े पैमाने पर 10 प्रोफिशनल्स चाहिए सरकारिया को के मताबिक 2020 तक देश में कम से कम 50 करोड स्किल्ड मैन पाउर की जरुत होगी करने वाले कंपनियों के लिए फिलहाल कंपनिया वेकल्पिक तरीकों पर फोकस कर रही है मसलन इसके लिए फ्रिलांसर्स को काम के लिए हायर किया जा रहा है साथी घरबेटे काम देने, कॉंट्रैक्ट पर लोगों को काम पर रखनी और अरस्थाइट तोर पर प्रोफिशनल्स को भी हायर किया जा रहा है और कंपनियों का मानना है कि अच्छी प्रतिभाव को आकशित करने के लिए अब इंफ्लेशन की बजाए कोफॉर्मिंस के अधार पर ही सालरी बढ़ाए जाने चाहिए अगर आपको नौकरी की तलाश है तो कंपनियों को भी आपकी तलाश है लेकिन जो चीज़ आपको आपकी ड्रीम जॉब के साथ मिलवाएगी वो है स्किल्स एंड एक्सपटीज कैमरेबसन सुरंदर कुमार के साथ सुप्राभार दौाज जी मीडिया दिल्ली